चलिए रुकते को और बड़ी खबर की तरफ आपको बता दे इस वक्त की बड़ी खबर जोहां भुपाल से ग्रहमांथी नरुतम मिश्णा का कमलनाथ को तंज कॉंगरस अनेता अजय सिंग के बयान को बताया सही और ग्रहमांथी ने कमलनाथ को कहा अपनों की सहला माने यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ग्रहमांथी नरुतम मिश्णा ने कमलनाथ को तंज कॉंगरस अनेता अजय सिंग के बयान को सही बताया ग्रहमांथी ने कमलनाथ को कहा कि अपनों की सहला माने कमलनाथ चलिए आपको सुन्वाते हैं क्या कुछ का आए ग्रहमांथी नरुतम मिश्णा ने कमलनाथ जी के बारे में हम कहते थे कि सहीं बतो जूद मत बोलो असर्त मत बोलो तो हमारे कांग्रेस के में तो मानते नहीं थे अब तो राहूल भईया अजय सिंग नहीं कह दी कि सयम बर तो आपके बोलने से कांग्रेस को नुख्सान होता है आपकी वज़े से सरकार गिर गए हम खा दूसरों पर आरूप लगाते हुआ सिंधिया जी पर दूसरे पर अब तो आपके निता पर प्रभी पक्सी रहे हैं उन्हों नहीं कहा अब तो मान जाओ बोनी बाबा हो जाओ कारणी कमलनाथ जी के बारे में चलें इसी पर और जादा जानकारी के लिए हमारे साथ असोसियेट एडिटर गिर दिखशित हमारे साथ जुर गया है गी जी ग्रयमनज़ी ने जिसे तरीके से कमलनाथ को तंज कसते हुए काई जू बात पर बात फिर मता मिल गया है कि चाहे मैं हूँ चाहे कमलना तो चाहे कोई भी नेता हो उनको सभ्यक्तिता हुब करना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं, इसकातपर यह था कि जिस तरह से बयान बाजी हो रही थी किजी भी कौंग्रेस नेता की तरफ से वुर भात थी. रात को देर राज जो है इस पर जो है तज्ज कस्ते हुए ग्रेड डॉक्टर ग्रे मंतरी नरुक्तम मिश्णा ने भी ये बात कही कि हम कहते थे तो आपने सुना नहीं अब अपनों की सला मालने कम से कम मौन बने और जूटना बोलने हैं सही हम से बात करना सीकें तो इसका जितिक परिक्षेतर में अब बड़ी बयान बाजी से बचने के लिए एक तरह से सभी ने ताउने सला दिये कोई कि अब ये बयान बाजी का दौर कहीं न कहीं भाजपा के लिए मुफीद साबित होगा और उनको मुद्दे लगातार मिलते जाएंगे रहा हुए बहुत शु झाल